दोस्तो मिस्टर बीन एक ऐसा नाम है जिसे याद करते ही चरे पर पड़ी से मुस्करहाट आ जाती है दोस्तो मिस्टर बीन का रियल नेम रॉमन एटकिंसन है मिस्टर बीन का जन्म 6 जनुरी 1955 को इंगलेंड में एक मिडल क्लास फैमिली में हुआ था इनकी पिता किसान थे और इनकी माता हॉस वाइप थी दोस्तो मिस्टर बीन की हरकती चाहे कैसी भी हो लेकिन मिस्टर बीन बहुत ही पड़े लिखे है दोस्तो रॉमन क्विन्स कॉल्ज में डिगरी के लिए पड़ाई कर रहे थे रोवन फर्स्ट येर में थे जब उन्हें Oxford Playhouse में One Night Show के लिए स्केच लिखने को कहा गया तब उन्होंने शीशे के सामने खड़े होकर तरह तरह के चैरे बनाने शुरू किये और इस तरह funny and non-speaking actor का जनम हुआ दोस्तो रोवन ने अपने केरियर की शुरुवात 1978 में BBC Radio 3 से कमेड़ी शोओ सीरिस दा अटकिन्स पीपल से की थी फिर 1979 में TV कमेड़ी शो नॉट दा 9 ओकलॉक न्यूज में भी काम किया दोस्तो उनकी ब्लैक एडर बहुत सक्सेस्फुल रही Never Say Never Movies से उन्होंने फिल्मी दुनिया में कदम रखा इसके बाद उन्होंने एक के बाद एक कई फिल्मों में काम किया लेकिन दोस्तो सबसे यादगर करदार मिस्टर बीन ही रहेगा दोस्तो 1990 में आई मिस्टर बीन ने रोवन की जिंदकी बदल दी और उन्हें Great British After Comedian की उपलब्दी हासल करवा दी दोस्तो Mr. Bean की Animated Series 2002 में आई थी जिसके लिए अवाज खुझ रॉमन ने दी थी दोस्तो रॉमन बोलने में हिकलाते थे और उनका चरह सबसे अलग दिखता था यही तो कारण थे कि Classmates उनका मुझाक उड़ाते थे लेकर उन्हें यह कभी नहीं सोचा होगा कि जिसका वो मुझाक उड़ा रही है उसे Commander of the Order of the British Empire के टाइटल से Queen Elizabeth ने निवासा और वो 132 US Million Dollars के संपत्ती के मालिक होगे दोस्तो अपनी कमजोरी को कैसे तक बनाया जाए यह रॉमनी स्काय है दोस्तो मेरी और वीडियो से लिया प्रेस्टे सब्स्क्राइब बटन थैंक यू